हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। तो आज का आज हम पढ़ने वाले हैं hallo Deutsch, जो कि Class 6 में पढ़ाई जा रही है। उसके अंदर हम देखेंगे Module आइंस और आज का टॉपिक है wir trainieren। Wir trainieren का मतलब होता है कि वी आर गेटिंग ट्रेन्ड, हम किसी चीज़ की ट्रेनिंग ले रहे हैं। और वो क्या है, तो ट्रेनिंग हम ले रहे हैं आज किस तरीके से हम लोग एग्जाम्स में श्राइबन पार्ट करेंगे। श्राइबन जिसे कहते हैं राइटिंग, लिखना। ओके, जैसे हमने पहले अपने दो वीडियोस में देखा लेजन यानी कि रीडिंग, रीडिंग द पैसेजेस। अब हम लोग देखेंगे कि किस तरह से हम लोग एग्जाम्स में राइटिंग सेक्शन को आम, करेंगे। ओके, तो चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं। ये एक छोटी सी एक्सरसाइज है जो आपके बुक से ली गई है, ठीक है। Module आइंस श्राइबन आप देख सकते हैं इस तरीके से यहाँ पे Module आइंस श्राइबन लिखा है टॉप में। अगर मैं आपको इसको हाईलाइट करूँ तो यहाँ पे देखिए Module आइंस, और ये हर जगह पे लिखा है श्राइबन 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 श्राइबन। इसका मतलब होता है राइटिंग। ओके, सबसे पहले क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। Nummer sechs, lies den Text, lies den Text पढ़ें, इस इस टेक्स्ट को पढ़ें। Dann stellst du Sebastian vor। Dann stellst du, du यानी कि हम, जो मैं पढ़ रही हूँ मुझको ये आ, बोला गया है। Dann stellst du Sebastian vor, उसके बाद तुम सेबेस्टियन का इंट्रोडक्शन तुम दो। ओके, sich vorstellen verb है यहाँ पे, जैसे कि आप सबको पता है sich vorstellen, इसका मतलब होता है इंट्रोडक्शन देना, to introduce oneself, to introduce oneself. आप देखिए आमतौर पर हम अपना इंट्रोडक्शन देते हैं, मगर यहाँ पर क्या बोला जा रहा है, सेबेस्टियन का इंट्रोडक्शन देना है, यानी कि अब मुझे सब चीज़ आई नहीं बोलना, बल्कि कि सेबेस्टियन क्या है, लड़का है, यहाँ पे मेल है, इसीलिए हम लोग क्या बोलेंगे यहाँ पे, या फिर इसको समझे जैसे मैस्कुलिन है, तो अब हम सारी चीज़ें कैसे बोलेंगे, ही करके बोलेंगे। ओके, आई करके नहीं बोलनी है क्योंकि आप किसी और के इंट्रोडक्शन दे रहे हैं। Schreib in dein Heft, और उसके बाद उसको अपनी किताबों में लिखें, schreiben। Okay, schreib in dein Heft, और तुम्हारी तुम, तुम्हारी अपनी अपनी किताबों में इसको, कॉपियों में इसको लिखो, ठीक है। पहले पढ़ लेते हैं। Sebastian stellt sich vor। अब सेबेस्टियन ने अपना इंट्रोडक्शन कैसे दिया है, Ich bin Sebastian und wohne in Freiburg। जाहिर सी बात है सेबेस्टियन अपना इंट्रोडक्शन दे रहा है तो वो क्या लगाएगा, ich। Okay, ich bin, I am Sebastian and I live in Freiburg। मगर जब आप जब आप उसका इंट्रोडक्शन देंगे तब आप लिखेंगे das ist Sebastian, ये सेबेस्टियन है। अब यहाँ से हम लिखना स्टार्ट करेंगे das ist Sebastian, okay, das ist Sebastian. और उसके बाद हम लोग लिखेंगे एयर। अब देखिए आपको ना बीच में ये हिंट भी दिया हुआ है, हिंट है ये, ठीक है। इसके बाद डॉट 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 के बाद आपको लिखना स्टार्ट करना है एयर, फुल स्टॉप के बाद एयर वोंट इन Freiburg, er wohnt in Freiburg। अब यहाँ पे हमने एयर लिखा है, er wohnt, okay, he lives in Freiburg, das ist Sebastian, he lives in Freiburg। इस एक्सरसाइज को करने के लिए सबसे पहले आपको जितनी भी कॉन्जुगेशंस हैं, चाहे जाइन की हो, हाइजन हो, हाबन हो, वोनन हो, ठीक है, या श्राइबन की हो, वो सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। उसके बाद ही आप ये चीज़ अटेम्प्ट कीजिएगा, ठीक है। Er wohnt in Freiburg। फिर वो बोलता है ich bin vierzehn, ich bin, I am fourteen, I am fourteen. अब हम क्या बोलेंगे, ही इज फोर्टीन, ओके, कि वो जो है चौदह साल का है। एयर, एयर के साथ आएगा er ist vierzehn, full stop, er ist vierzehn। Ich bin ein Einzelkind, ich bin ein Einzelkind। Again वो कह रहा है कि मैं एक इकलौता बच्चा हूँ, तो हम लोग लिखेंगे er ist, he is, okay. अब हम सब चीज ही बन के बोलेंगे, he is, he is, uh, he is a single child, right, he is single, he single child, okay. Er ist Einzel, Einzel, Einzelkind, er ist Einzelkind, Komma, फिर उसके बाद है यहाँ पे D H, D H, das heißt ich habe keine Geschwister, okay, ich habe keine Schwester, Geschwister, इसका मतलब है das heißt। D H का फुल फॉर्म मैंने आपको बताया था, डी एच, डी एच का मतलब होता है, ये एब्रीविएशन है जिसका मतलब होता है das heißt, इसका मतलब है, इसका मतलब है, ठीक है, इसका मतलब है das heißt। उसने कहा ich, ich bin Einzelkind, मैं इकलौता बच्चा हूँ, इसका मतलब he is single child, er is Einzelkind, das heißt er hat, das heißt, यहाँ पे मैं भी इसको ऐसे लिखूंगी, das heißt, sorry I have lost my cursor, das heißt D comma D full stop, then H full stop, das, das heißt, अब एयर करके हम लिखेंगे er hat keine Keine Geschwister, जी बड़ा आएगा, Geschwister, Geschwister full stop, ठीक है। Er hat keine Geschwister, इसका मतलब उसके कोई भाई बहन नहीं है। फिर वो कहता है ich wohne, ich wohne, क्योंकि वो खुद के लिए बोल रहा है ich wohne। फिर से हम बोलेंगे er wohnt। ये देखिए अभी भी हमने इससे पहले er wohnt in Freiburg लिखा था, अभी भी आप ऐसे लिखेंगे er wohnt bei, अब यहाँ पे आप देख सकते हैं बाई माइनर मुटर में हिंट दिया हुआ है, क्या लिखना है, bei seiner Mutter। I don't know ये हिंट आप एग्जाम्स में आ, आपको मिलेगा कि नहीं मिलेगा, आई रियली डोंट नो, मगर मिलता है तो अच्छी बात है, अगर नहीं भी मिलता तो आपको पता होना चाहिए कि जब हम लोग अपने लिए बोलते तो हम लोग लिखते हैं कि ich wohne bei meiner Mutter, मैं मेरी मम्मी के साथ रहता हूँ। माइनर मतलब कि मेरी, मेरी मम्मी, ठीक है, माइन, माइनर मुटर, ओके। जब हम बोलेंगे कि वो या वह लड़का या सेबेस्टियन जो है वो अपनी मम्मी के साथ रहता है या उसकी मदर के साथ लगता है, तो हमको उसकी बनाना पड़ेगा। उसकी कैसे बनाएंगे, हम लोग यहाँ लिखेंगे बाई, यहाँ देखिए हिंट में दिया हुआ है बाई जाइना मुटर, जाइना मतलब हो जाएगा उसकी, माइना मतलब मेरी, जाइना मतलब उसकी। अब आप यहाँ पे इस चार्ट को देखिए जो मैंने लिखा हुआ है, ये समझिए। पर्सनल प्रोनाउंस हम पहले देख चुके हैं, इश, आई, ये आपको पता है, ओके। दू मतलब यू, तू या तुम, ये हो जाएगा मैं, तू या तुम। एयर मीन्स ही हो गया, वो या वह, ठीक है। और लड़की के लिए भी हम लोग ऐसे ही लिखते हैं, वो या वह, ठीक है। हम लोग साथ में बोलते हैं वह लड़का बहुत अच्छा है, वह लड़की बहुत अच्छी है ना, तो हम लोग साथ में वह के बताते हैं कि लड़का है कि लड़की है, राइट। और इस तरीके से इंग्लिश में हम लोग सिर्फ ही लिखते हैं कि he is, he is good, she is good, क्योंकि ही अपने आप से uh, बताता है कि वो लड़का है, या शी अपने आप से बताती है कि लड़की के बारे में बोला जा रहा है। ऑल राइट, बट जब हम लोग पर्सनल प्रोनाउन से स्विच करते हैं पॉजेसिव, पॉजेसिव प्रोनाउन में, पॉजेसिव का मतलब क्या होता है, जैसे मैं बोलूँ माय बैग, ठीक है, तो बैग है मगर मैंने उसको अपना बताया है, माय बैग, माय हाउस, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग इसको अपना बना के बोलते हैं, मेरी मम्मी, मेरे पिताजी, ओके, आ, मेरी कार। तो पॉजेसिव का मतलब होता है किसी चीज को जिस जो हमारे पास पोजेशन है उसको हम अपना बता के बोलते हैं, ठीक है। इश से बन जाता है माइन, तो हो जाएगा मैं, और माई हो जाएगा मेरा, ठीक है। ये आप समझना ध्यान से, ध्यान से सुनो। सबसे पहले मैं और मेरा। इसी तरीके से दू उन दाइन, तू या तुम और तुम्हारा, ये हो जाएगा हिंदी में तुम्हारा, ठीक है। जाइन का क्या बनता है, वह या उसका, उसका, और लड़की के लिए हो जाएगी वह या उसकी। अब देखिए यहाँ पर ये लिखा गया है ich wohne bei meiner Mutter, तो हम बोलेंगे कि er wohnt bei seiner Mutter। ठीक है, यहाँ पे ध्यान देना seiner Mutter, er wohnt bei seiner Mutter, वो उसकी मम्मी के साथ रहता है, क्योंकि मुटर जो है फीमेल है, तो हम हिंदी में भी जो आगे नाउन आया है, ये नाउन जो है एक फेमिनिन नाउन है, इसीलिए हिंदी में भी हम लोग उसकी मदर या उसके पापा ऐसे करके बोलते हैं, राइट। हम लोग भी उसका उसकी ये बदलते हैं, ठीक है। तो हर ग्रामर में कुछ ना कुछ चीज़ रहता है, मगर डिट्टो अगर हम वन टू वन किसी को, अ, ट्रांसलेट करें तो वो पॉसिबल नहीं है। इस केस में हम लोगों को मतलब ये समझना है कि अगर वो एक अपने लिए बोल रहा है तो वो इश बोलेगा, आ, आ, माइनर मोटर बोलेगा। अगर वो किसी तीसरे आदमी के लिए थर्ड, देखिए यहाँ पे थर्ड पर्सन हो गया ना, इश और दू तो हमारा ये फर्स्ट पर्सन है, ये फर्स्ट पर्सन है, ये सेकंड पर्सन है, और एयर जी एस जो होता है वो हमारा थर्ड पर्सन में आते हैं, राइट। ये हमने कई बार ही देखा है, कोई नई चीज़ नहीं है इसमें, इसीलिए अब यहाँ पे हो जाएगा एयर वोन्ट बाय जाइना मोटर, यानी कि वो या वह, वो उसकी मदर के साथ रहता है, उसकी मदर के साथ रहता है, M S sorry M O T H, ठीक है, वह उसकी मदर के साथ रहता है, ठीक है। अब आपको समझ में आया, जब भी इसका मूल मंत्र सिर्फ यही है, जब भी आप एयर देखें आपको इसको चेंज करना है और आपको थर्ड पर्सन के बारे में इसको बता, बताना है कि मुझे तीसरे आदमी के बारे में बोलना है, तो आपको इसको सीधा जाइन बना देना है, ठीक है। अब ये वो जाइन नहीं रह गया है जिसका मतलब टू बी होता है गाइस। जर्मन में कॉम्प्लेक्सिटी तब बढ़ती जाती है क्योंकि इनके पास कुछ लिमिटेड वर्ड्स हैं और इसको मल्टीपल यूज करते हैं। जैसे जी, लड़की के लिए भी जी बोलते हैं, एस कैप्स लिख देंगे तो वो आप हो जाएगा, है ना। और <clears throat> अगर हमको दे बोलना है तो भी एस आई ई ही रहता है। तो एक ही शब्द को ये कई तरीके से यूज़ करते हैं, कई लोग बहुत दिन तक कंफ्यूज ही रहेंगे, बट आप अगर कॉन्टेक्स्ट पकड़ेंगे ना तो कभी कम आपको प्रॉब्लम नहीं होगी इस, ठीक है। तो ये यहाँ पे ये अब वो नहीं रह गया है जो हमने स्टार्टिंग में पढ़ा था जाइन, ये अब हमारा हमको पता है कि जब भी पर्सनल प्रोनाउन एयर से चेंज होगा, पॉजेसिव, ध्यान से सुनो, पर्सनल से चेंज होगा पॉजेसिव प्रोनोमैन, ये दो वर्ड जरूर ध्यान में रखना और इसको कहीं लिख लो नोट बना के। अगर लड़का है तो हो जाएगा जाइन, अगर लड़की है तो हो जाएगा ईयर।
अगर मैं इसको ऐसे लिखूं जी तो वो हो जाएगा हमारा I H R. मगर अभी हमारे इस केस में सेबेस्टियन लड़का है तो हम जाइन पर फोकस करेंगे, ठीक है। कहाँ पर थे हम लोग थे, er wohnt bei seiner Mutter. Okay, उसके बाद mein Vater wohnt, अभी फिर से इसने लिखा mein Vater, यानी कि अब इश से वो फिर से पर्सनल प्रोनाउन पे, पोजेसिव प्रोनाउन पे आ गए। Mein Vater wohnt in Ingolstadt, मेरे पिताजी जो हैं वो इंगोलस्टाट में रहते हैं। अब यहाँ पे इन्होंने एग्जाम्पल में हिंट दिया हुआ है, mein Vater जो है कन्वर्ट हो गया है sein Vater में। देखिए ये हिंट जो है आपको ज़रूर यहाँ पे देखना है, इसको स्टार लगा दीजिए। अब mein Vater, उसी तरीके से माइन मेरे पिताजी, और अब मैं सेबेस्टियन के बारे में बोल रही हूँ उसके पिताजी, तो क्या हो जाएगा, माइन का हो जाएगा बिल्कुल सही जाइन फाटर, वेरी गुड। तो हो जाएगा जाइन फाटर, यहाँ से कंटिन्यू नीचे कंटिन्यू कर रही हूँ, ठीक है। जाइन फाटर वोंट, अभी ये जो है ना इसी कैटेगरी में आएगा, इश वोन एयर जी एस वाला जो है, एयर जी एस, इसी तरीके से आ, ये इसी वाले का कॉन्जुगेशन लेगा, ठीक है। Sein Vater wohnt in Ingolstadt, fine. उसके बाद आता है ich habe auch eine Tante und zwei Onkel. Ich habe यानी सेबेस्टियन के वो कह रहा है ich habe auch, और मतलब मेरे मेरे और कौन कौन है साथ में, ich habe मेरे एक आंटी हैं, eine Tante und zwei Onkel, और मेरे दो अंकल हैं, ठीक है। तो अब मुझे सेबेस्टियन के बारे में बोलना है कि इश नहीं होगा, अब क्या हो जाएगा, इश की जगह अगेन हम पर्सनल प्रोनाउन यूज करेंगे, एयर, इश हाब के बाद हो जाएगा एयर, एयर के साथ क्या आता है हाबन का, he has, er hat, he has, he has, ठीक है, he has, er hat ein, er hat auch, auch नहीं मिस करना, एयर हट ऑक, सेंटेंस का मतलब सेम ही रहेगा, er hat auch eine Tante, er hat auch eine Tante und zwei Onkel, ठीक है। तो दोस्तों ये था एक छोटा सा श्राइबन ये, और बहुत आसान है। इसमें आपको सिर्फ सेबेस्टियन को, सेबेस्टियन जैसे अपने बारे में बता रहा था वो सब इश इश करके बोल रहा है। अब आपको सेबेस्टियन के बारे में बोलना है। जैसे स्कूल में आपको आ, किसी ने इंट्रोडक्शन दिया और आपको अब बोला जाए कि अब चलो अब तुम आ, राम के बारे में बोलो कि राम बहुत, राम राम जो है दिल्ली में रहता है, राम चौदह साल का है, ठीक है। तो मैं बार बार राम नहीं राम नहीं बोलूँगी, मैं अब क्या बोलूँगी, he is Ram, he lives in Delhi, he is fourteen years old, he don't have any brother and sister, ठीक है। तो हम लोग ही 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 करके बोल रहे हैं, ओके। तो इस इस वाली पर्टिकुलर एक्सरसाइज में हम लोगों को यही बताया गया है कि पर्सनल प्रोनाउंस के साथ साथ पॉजेसिव प्रोनाउंस कैसे यूज करते हैं, ठीक है। इश का बन जाता है माइन, दू का बन जाता है दाइन, एयर का बन जाता है जाइन, ठीक है। लड़के के लिए हमेशा क्या आएगा, जाइन। इस चीज पे आप जरूर फोकस करना, ये अगर लिख, ये अगर याद कर लिया तो कभी गलती नहीं होगी, ओके। और जी होता अगर लड़की होती तो क्या लिखते हैं हम लोग, ईयर, ईयर। तब कैसे हो जाता है यहाँ पे, आ, तब हम लोग इसी सेंटेंस को अगर मैं बोलूं, अगर लड़की होती तो मैं इसी सेंटेंस को अगर बोलूं तो मैं मैं लिखती इसको जी। देखिए यहाँ तक आपका ये एक्सरसाइज था। अब ये थोड़ा सा मैं इसको एक, अगर लड़की होती, लेट सपोज टीना होती, तो मैं टीना के लिए कैसे लिखती, मैं लिखती जी, जी इज टीना, ठीक है। फिर लिखती यहाँ पे जी वोंट इन फ्राइबर्ग, फिर जी क्योंकि she is Tina, she lives in Freiburg, she is 14 years old, ना? Sie ist 14, sie ist Einzelkind, sie ist Einzelkind, Komma, das heißt, das heißt, full stop, ना, डॉट, das heißt, uh, sorry, full stop नहीं, uh, एक डॉट मारेंगे, das heißt, sie hat keine Geschwister. Geschwister. और यहाँ पे हम लिखते sie wohnt bei, अब यहाँ चेंज होता, जाइनर नहीं होता क्योंकि अब लड़की हो गई है, अब सेबेस्टियन नहीं रहा, अब टीना के लिखेंगे sie wohnt bei, अब ईयर के साथ बनाना है, I H R के साथ बनाना है, तो क्या हो जाएगा, sie wohnt bei ई रेर, ई रेर, जैसे जाइनर हो गया ना, ई रेर। ये आपको बाद में पता चलेगा कि ये इसकी एंडिंग ई आर क्यों एक्स्ट्रा जुड़ी है, अभी आप इस चीज में मत पढ़िए। जो भी आपको माइनर का बनेगा जाइनर, जाइनर से लड़की के लिए हो जाएगा ईरर, ठीक है। इसके पीछे भी अपनी ग्रामर है, let's not get into this. तो हो जाएगा sie wohnt bei ihrer Mutter, ठीक है। इस तरीके से अब ये लड़की के लिए हो जाएगा। और लास्ट में हम लिखेंगे जाइन फाटर की जगह हो जाएगा, अब क्या हो जाएगा, ईयर फाटर, ईयर फाटर wohnt in Ingolstadt और लास्ट में sie hat, sie hat, sie hat auch eine Tante und zwei Onkel. ठीक है, तो ये था एक लड़के का एग्जाम्पल जो आपके बुक में दिया है सेबेस्टियन। अगर लड़की आता तो कैसे करेंगे, तो वो भी मैंने एक्सप्लेन कर दिया है। इसको अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए। सबसे इंपॉर्टेंट अगेन वही कहूँगी, एयर का हो जाएगा जाइन, जी का हो जाएगा ईयर। पर्सनल प्रोनाउंस होते हैं, पर्सनल प्रोनाउंस चेंज हो जाते हैं आपके पोजेसिव प्रोनाउंस में। ठीक है, तो पोजेसिव आप ध्यान रखिएगा किस तरीके से ये चेंज होंगे। आई होप आपको अच्छे से समझ में आया होगा। प्लीज़ प्रैक्टिस कीजिए। Thank you very much. तो अब आता है Nummer sieben, was passt in die Lücken? Schreib die Texte in dein Heft. Okay, passt, passt मतलब होता है हमारा पासन। यहाँ पे आप देखिए पास्ट, ये हमारा वर्ब है पासन, यानी कि इन, इन लुक, लुकन मतलब होते हैं ये, ये चीजें आप देख रहे हैं ना, जो गैप्स हैं इनको कहते हैं लुकन, गैप्स। ओके, इस गैप में क्या पास करेगा वो हमको डालना है। Was passt in die Lücken, schreib die Texte in dein Heft, और अपनी अपनी नोटबुक्स में इन, टेक्स्ट को लिखिए। ठीक है, टेक्स्ट, आइंस है इश डैश टियो, तो हो जाएगा ich bin Theo, I am, very easy है ना, I am Theo. Ich dash zwölf, ich bin, ich bin, या ich bin zwölf, ich bin zwölf Jahre alt, है ना, ऐसे ही सेंटेंस बनता है ना, ich bin zwölf Jahre alt, ich bin। फिर आता है ich dash der Bruder dash Alexander, ich, फिर आएगा ich bin। ये आप देख सकते हैं साथ में आपके समझने के लिए भी लिखा गया है। ये जाइन की कॉन्जुगेशंस हैं, ये आपकी है हाइजन की और ये है हाबन की, राइट। तो ये आप अपने हेल्प के लिए बीच-बीच में इसको देख सकते हैं। अगर आपको याद है तो बहुत ही अच्छी बात है। ओके, ich bin der Bruder von Alexander, ये हो जाता of, I am the brother of Alexander, I am the brother of Alexander. Wir wohnen, wir wohnen in, wohnen, wir wohnen, हम लोग कहाँ रहते हैं, इन, इन हमारा जो है प्रेपोजिशन है, ठीक है, और हम लोग इसमें जब भी लोकेशन बताते हैं तो हम लोग इन यूज करते हैं। Wir wohnen in कहाँ पर, Konstanz. Das, das ist in Süddeutschland, das ist Das ist in Süddeutschland और वो जो है साउथ ऑफ जर्मनी में पड़ता है। या हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं das liegt, सिचुएटेड है कहाँ पर, Süd of Deutschland, das liegt in Süddeutschland, okay. फिर है डैश Schwester heißt Marion. Schwester का आर्टिकल होता है डी Schwester। अब वो बता रहा है कि जो मेरी बहन है उसका नाम है मरियोन। तो अब अपने आप अपना बना के बोलेगा पॉजिटिव आर्टिकल में मेरी बहन, मेरी बहन का नाम है माई सिस्टर इज मरियोन। तो माइन का हो जाएगा क्या, माई सॉरी <laughs> मेरे क्या हो जाएगा माइने, माइने और एक एक्स्ट्रा ई लगेगा, लड़की है इसलिए माइने Schwester heißt Marion. Okay. Dash ist fünfzehn, तो ये हो जाएगा sie ist, okay, she, she is fifteen, alright, तो हो जाएगा यहाँ पे शी। उसके बाद टेक्स्ट जोय आता है das, das sind, das sind Herr und Frau Weigel। अब ये यहाँ पे हमारे प्लूरल हैं, ये देखिए दो लोग हो गए, das sind Herr und Frau Weigel। Sie, <clears throat> sie haben, sie haben zwei Kinder। Again यहाँ पे ये प्लूरल है, sie haben zwei Kinder। They, अब ये यहाँ पे जो sie है वो हो जाएगा हमारा दे। ये थोड़ा सा ट्रिकी है क्योंकि हमारे पास तीन जी के वेरिएंट हैं। देखिए एक ही वर्ड है और उसके काफ़ी जगह मीनिंग्स चेंज हो जाते हैं। एक होता है शी, दूसरा हमारा जो होता है जी, छोटा है जी, वो होता है हमारा दे, और जो तीसरा होता है एस कैप्स, और उसको हमेशा मैं अंडरलाइन करती हूँ, इसका मतलब होता है यू फॉर्मल, ठीक है, जिसका मतलब होता है हमारा आप। ओके, तो अब आपको इस कॉन्टेक्ट को समझना है। यहाँ पे देखिए दो लोगों की बात हो रही है, दे zwei Kinder, दो बच्चे हैं, इसका मतलब they are having two kids या they have two kids. Okay, इसीलिए यहाँ पे हमारा ये वाला यूज होगा नंबर दो का, Sie haben zwei Kinder। Sie dash Tina und Stefan। Sie sind, sie sind, ये हो जाएगा they are, they are मतलब वो हैं। हिंदी में कैसे बोलेंगे, वो हैं, कौन कौन है, वो हैं टीना और स्टेफान। Sie sind Tina und Stefan। अब ये जो आया है वो आपका इस लाइन से आया है, ये देखिए यहाँ से Sie sind, ये वाला वो हैं, they are, they all are या फिर दे आर, ठीक है, बोथ आर करेक्ट। और यहाँ लिखा जाता है सिर्फ बताने के लिए कि ये लोग प्लूरल हैं। ओके, मतलब एक से ज़्यादा की बात हो रही है, दो या दो से ज़्यादा। ओके, इसीलिए हमने यहाँ पे लिखा है Sie sind Tina und Stefan। और आपको हमेशा इससे पहले का सेंटेंस का कॉन्टेक्स्ट पढ़ना होगा। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है Sie Sind Tina und Stefan, उससे पहले भी ये बताया गया है कि दे हैव टू किड्स और उन्हीं बच्चों का नाम है sie sind, they are Tina und Stefan. Okay, next पढ़ते हैं Sie dash in Augsburg. Augsburg, Augsburg एक जगह का नाम है, लोकेशन बताई गई है। तो यहाँ पे अगेन जी, ये जो जी है फिर से पीछे वाले को डिनोट कर, मतलब पीछे वाले को रेफर कर रहा है। Sie, sie wohnen, wohnen in, sie wohnen in Augsburg, ठीक है, sie wohnen, क्योंकि अब ये है they live in Augsburg, they live in Augsburg, they live in Augsburg. Okay, तो इस तरीके से आपको ये चीज़ें समझनी है और क्विकली अपने, अ, एग्जाम में आपको ये चीज़ें, अ, समझ जानी होंगी ताकि आप उसको कम समय में अटेम्प्ट कर सकें, है ना, और जितना समय दिया हुआ है उसमें आप उसको, अ, अच्छे से कर सकें और सही लिखें, राइट। अ, तो इस तरीके से आप इसको थोड़ा सा प्लीज़ पढ़ेंगे। जो जी है थोड़ा सा ट्रिकी रहता है और इसमें ऐसे कोई ट्रिक वाली बात सिर्फ यही है कि आपको कॉन्टेक्स्ट समझना है और जब आप अगला सेंटेंस पढ़ रहे हो उससे पिछले सेंटेंस में ज़रूर देखिए क्या प्लूरल है कि सिंगल आदमी के बारे में बात हो रही है, तो I am sure कि आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी।
Acht. Das ist Familie Scherwitzel. Lies den Text. Okay, ये फैमिली जो है शेरवित्सल की फैमिली है और हमको लीज den Text, हमको ये टेक्स्ट पढ़ना है। तो यहाँ पे ये वर्ब है हमारा लेजन, ओके, लेजन यानी कि टू रीड। ओके, तो चलिए इसको जल्दी से पढ़ लेते हैं। Das ist Familie Scherwitzel. एक क्वेश्चन इसके साथ और है, इसको पहले पढ़ लेते हैं। Peter stellt seine Familie vor. Schreib den Text in dein Heft. Okay, Peter जो है stellt seine Familie vor, यानी कि पेटर अपनी फैमिली का इंट्रोडक्शन यहाँ पे देता है। Vorstellen है अगेन stellt और for, vorstellen ये जाएगा हमारा टू इंट्रोड्यूस वन सेल्फ, अपने बारे में किसी को बताना, अपने बारे में अपना इंट्रोडक्शन देना। Schreib den Text in dein Heft, और इसके बाद अपने टेक्स्ट को अपनी नोटबुक्स में लिखिए। Das ist Familie Scherwitzel. आप इसको देखिए, इसने कहा, कहा das ist meine Familie, इसने यहाँ पे इसको पॉजेसिव, पॉजेसिव प्रोनाउन यूज करके इसने ये बताया कि ये मेरी फैमिली है, ठीक है। माइन यानी कि मेरी, ये मेरी फैमिली है। Sie sind fünf zu Hause. Sie sind fünf zu Hause. They are They are five at the house. They are five at the house. अब यहाँ पे sie sind fünf zu Hause, they are five at house, तो हम क्या लिखेंगे कि we are five at house, हम लोग पाँच हैं। तो इसके लिए हम लोगों को चेंज करना पड़ेगा wir sind. Wir sind means we are five at the house. Okay, तो ये ऑलरेडी आपको दिया ही हुआ होगा। तो पहला ये हो गया, दूसरा हो गया है wir sind fünf zu Hause। अब थर्ड सेंटेंस जो है माइन से हमको अब स्टार्ट करना है लिखना। तो यहाँ पे हम लोग लिख देते हैं नंबर, नंबर drei, Nummer drei, die, der Vater heißt Karl, der Vater heißt Karl und ist 37 Jahre alt. तो अब der Vater heißt Karl, सिर्फ der Vater लिखा है तो हमको अब der Vater को बनाना होगा mein Vater, या यहाँ पे, यहाँ पे mein भी ऑलरेडी दिया हुआ है, तो हो जाएगा mein Vater heißt Karl, के बड़ा आएगा Karl und ist 37 Jahre alt. Okay, Nummer 4. <coughs> Sorry. Die Mutter Brigitte ist 36 Jahre alt. Die Mutter. फिर अगेन हम लोग को लिख-, लिखना होगा meine Mutter. यहाँ पे हर चीज़ अब देखिए, अब ये अपना पॉजेसिव प्रोनाउन यूज कर रहा है। Mein Vater मेरे पिताजी, मेरी मम्मी, meine Mutter कॉमा, हम फॉर्मेट चेंज नहीं करेंगे, आ, ऐसे लिखेंगे जैसे उस फॉर्मेट में दिया है। Meine Mutter Brigitte comma ist 36 Jahre alt. देखिए तो हमने एग्जैक्ट जो फॉर्मेट दिया उसी में लिख दिया, बट इसको ऐसे भी लिखा जा सकता है meine Mutter heißt Brigitte und ist 36 Jahre alt, जैसे कि हमने ऊपर वाला सेंटेंस लिखा है, दोनों ही ठीक है। ओके, नंबर 5 आ जाता है Sie haben zwei Kinder, Sie haben zwei Kinder, उनके दो बच्चे हैं, पेटर आठ und आना 6। अब ये इसको अपना बना के बोलेगा, ठीक है, तो कैसे बोलेगा, ich bin, ich bin Peter, full stop, फिर ich bin acht, या ich bin acht Jahre alt। Ich bin acht भी अंडरस्टूड है कि मैं 8 साल का हूँ, ich bin acht। Ich habe मेरी, ich habe, I have a sister, ich habe eine Schwester, Schwester, ich habe eine Schwester, Anna, या फिर ऐसे भी लिख सकते हैं ich habe eine Schwester, full stop, sie heißt Anna, sie ist sechs Jahre alt। कैसे भी आप इसको लिख सकते हैं, ich habe eine Schwester, Anna, full stop, sie ist, sie ist sechs। यहाँ पर भी आप इसको फुल स्टॉप कर सकते हैं, पर आप इसको लिख दीजिए sie ist sechs Jahre alt। Okay, फिर sechs आ जाता है। <coughs> Auch Tante Irene, die Schwester von Frau Schwewitzel, wohnt im Haus। देखिए वो कह रही हैं जो टांटे है, जो आंटी है इरीन जिनका नाम है, डी श्वेस्टर, कॉमा लगा के डी श्वेस्टर फॉन फ्राउ श्वेविट्जल, यानी कि जो फ्राउ श्वेविट्जल मेरी मम्मी की जो बहन है, यानी कि मेरी मम्मी की बहन को क्या कहते हैं, मौसी, वोंट इम हाउस, वो भी घर में ही रहती हैं। ओके, वो भी घर में ही रहते हैं। तो अब इसको भी हम अपना पॉजेसिव प्रोनाउन यूज करेंगे कि माइन टांटे इरीन। ओके, ऐसे नहीं लिखेंगे डी श्वेस्टर फॉन फ्राउ श्वेट्सल, नहीं, इसको हम अपना बना के लिखेंगे माइन टांटे इरीन, या माइने टी कैप्स आएगा, माइन टांटे। आपको हमेशा देखना है कि क्या नाउन है, पी बड़ा आएगा, मोटर का एम बड़ा आएगा, ठीक है, माइन टांटे, फिर इरीन का आई बड़ा आएगा, इरीन, माइन टांटे इरीन वोन वोंट। अब यहाँ पे नंबर zwei पे आपका वोंट आएगा, है ना, क्योंकि ये हमारा वर्ब है। Meine Tante Irene wohnt auch im Haus। यहाँ पे ऑक यूज हुआ है ऑल्सो, देखिए ऑक टंट है ना, तो आप इसको भी अपने सेंटेंस में इंक्लूड कीजिएगा। Meine Tante Irene wohnt auch im Haus, meine Tante Irene wohnt auch im Haus। उसके बाद वो कहते हैं sie ist fünfundvierzig, या sie ist fünfundvierzig। तो हम इस सेंटेंस को ऐसे बना सकते हैं, meine Tante Irene wohnt auch im Haus, sie ist, sie ist fünfundvierzig und अभी देखिए यहाँ पे दो सेंटेंस है, दोनों सेंटेंस इरीन के बारे में लिखे हैं। Sie ist fünfundvierzig और उसके बाद लिखा है sie ist nicht verheiratet, वो शादीशुदा नहीं है। Verheiratet मतलब होता है शादीशुदा होना है, मैरिड, मगर यहाँ पे nicht यूज किया है। Nicht मतलब कि निगेट किया गया है कि नहीं है, उनकी शादी नहीं हुई है, इसीलिए हमारे साथ रहती है। इन दोनों सेंटेंस को हम कंबाइन कर देते हैं, हम लिखते हैं sie ist fünfundvierzig und nicht Nicht verheiratet, verheiratet, ठीक है, इसका प्रोनाउंसिएशन मैं आपको लिख के बताती हूँ। ये देखिए, आ, पहले तो वर्ब समझिए। वर्ब है हमारा फर हाई राटन, फरहायराटन यानी कि टू, टू बी मैरिड, फरहायराटन मैरिड। ओके, अगर आप शादीशुदा हैं तो आप बोलेंगे ich bin verheiratet, I am married. Verheiraten या टू बी मैरिड, शादी, शादी करना या शादीशुदा होना, verheiraten। अब यहाँ पे उसने बोला है sie ist nicht verheiratet, इसका मतलब कि वो शादीशुदा नहीं है। Nicht verheiratet कैसे बोलेंगे इसको? फर हाई रे, फरहाई, फरहाई रे, रे, फरहाई रे टेट, फरहाईरेटेड, ठीक है। ये जो नीचे वाला लिखा है उसका मैंने, आ, प्रोनाउंसिएशन यहाँ पे लिखा है, sie ist fünfundvierzig und nicht verheiratet, और वो शादीशुदा नहीं है। Okay, let's go back, I will take my black colour again. उसके बाद वो क्या बोलती हैं, Sie wohnen in Klagenfurt. Sie wohnen in Klagenfurt. तो यहाँ पे अब sie क्या है, दे, यानी कि इस फैमिली को डिनोट करके बोला है कि they live in Klagenfurt, वो रहते हैं। अब वो अपने को समझ के बोलेगा कि हम रहते हैं, तो हम कैसे रहेंगे, हम मतलब होता है wir, हम, wir, जैसे हमने स्टार्टिंग में लिखा था ना wir sind, उसी तरीके से हम लिखेंगे wir wohnen in, wir wohnen in Klagenfurt. और लास्ट में है das liegt in Österreich. Das liegt in Österreich, I think से जनरल सेंटेंस है। आ, इसको आप से कह नहीं कह, ये, ये नहीं कह सकते हैं wir liegen in Österreich, नहीं, इसको आप इसी सेंटेंस के साथ लगा दीजिए wir wohnen in Klagenfurt, und करके आप इसको ऐड कर सकते हैं und das liegt in Öster, Österreich. Das liegt in Österreich. Full stop. Okay friends, तो ये था, आ, एक और हमारा श्राइबन जो हमने प्रैक्टिस किया अभी। और इस तरीके से आपको पैसेजेस आ सकते हैं जिसमें आपको कंटेक्स्ट जो है समझ के, और जैसे इसने अपनी फैमिली को इंट्रोड्यूस किया है, अब हमको बनाना है कि हम अपनी फैमिली को इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, कैसे चेंज होगा, कहाँ चेंज होगा। सबसे इम्पोर्टेंट जो है यहाँ पे पॉजेसिव आर्टिकल का खेल है।